हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गीहू के आटे का बहुत ज़दा क्रिस्पी और टेस्टी नास्ता आप एक पर इस नास्ती को बना कर खा लेंगे तो समोसा पेटी स्थाना भी भूल जाएंगे खाने में यह बहुत ज़दा टेस्टी और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है तो चलिए फ्रेंड बिना किसी देरी के फटा फट से नास्ती को बनाना स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नहीं है और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा फट से सब्सक्राइब कर लें साथ में जो घंटी आती हो उसे भी जरूर प्रस कर दे ताकि हमारे चैनल पर जब भी नहीं वीडियो है इसकी नोटिफिकेशन यानि की मैसेज आपको मिल सके और आप फटा फट से वीडियो को पौच कर सकें तो चलिए फटा फट से चट पटे से नास्ति को बनाना स्टाट करते हैं तो फटा इस नास्ति को बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाएंगे तो आटा लगाने के लिए यहाँ पर हमने लिया है एक कप जितना गिहूं का आटा तो सबसे पहले हम एक बोल ले लेंगे और अपने गिहों के आटे को हम अच्छे से transfer कर लेंगे इसमें तो यहाँ पर आटे को हम पहले अच्छे से छान लेंगे ताकि इसके अंदर कोई भी गंदगी वगरा ना हो तो इस तरह से आपको महीन वाला आटा इस्तिमाल करना है इस नास्ति को बनाने के लिए तो आटे को हमने अच्छे से छान लिला है तो अब इसमें एड करेंगे स्वाध अनुसार नमक नमक के बाद हम इसमें एड करेंगे एक čौथाई चमप जित्ती अजवाइन तो इस नास्ति में अजवाइन डालने से नास्ति का टेस्स बहुत जादा अच्छा आता है इसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे तो छोटे चमत जितना melted गी आप अगर घी नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगा पर refined oil भी यूज़ कर सकते हैं तो सारी चीज़ों को हम अच्छे से mix कर लेंगे घी या फिर तेल डालने से हमारे नास्ते में बहुत अच्छा सा क्रिस्पनस आती हो यह लंबे समय तक क्रिस्पी बना रहता है तो देखे सारी चीज़ों को पहले हमें ट्राइली मिक्स कर लेना है उसके बाद इसमें धीरे धीरे करके पानी डालना है और इसका हमें semi soft दो तयार करना है तो देखे यहाँ पर इसमें धीरे धीरे करके पानी डालते जाएंगे और अपने आटे को हम अच्छे से मसल कर चुकना कर लेंगे तो यहाँ पर एक से दो मिनट हो चुका है, हमने आटे को अच्छे से नेट कर लिया है, तो आप देख सकने कुछ इसी तरह का आटा आपको लगाना है, तो आटा लगकर तयार हो चुका है, तो अब इसे हम 2-3 मिनट के रिए रस पर छोड़ देंगे, जब तक हमारा आटा रस कर रहा है तब तक कि अपने हम धूसी तयारी कर लेंगे तो पर अपने नास्ते के लिए स्टफिंग तयार करेंगे इसके लिए हम लेंगे दो मेडियम साइज के उपले हुए आलू और इन आलू को हम इस तरह के महीन वाले कद्दू कस कर लिए अलू को कद्दू कस करने की जगा आप इसे मैज भी कर सकते हैं बस मेकशोर कीजेगा कि आलू के अंदर कोई भी लंपस वगयरा ना रहें तो दिखिए यहां पर हमने दोनों ही आलूओ को अच्छे से कद्दू कस कर लिया है तो आलूओ को अच्छे से कद्दू कस करने के बाद हम इसमें add करेंगे थोड़े से spice तो सबसे पहले हम इसमें add करेंगे 3-4 भारिक कटी हुई हर हाफ हापलीमेजब तो इस तरह को add करने के बाद अब हम इसमें add करेंगे थोड़े सी बारिक कटी हुई प्यास तो यहां पर हमने एक medium size की प्यास लिए अगर आप प्यास धीक आते हैं तो आप प्यास को skip कर सकते हैं साथी हम इसमें आड़ करेंगे आधा निम्भू का रस इससे हमारे नास्ते में बहुत अच्छी सी freshness आएगी और खाने में ये बहुत ज़्यदा चट पिटा लगेगा तो अब हम इसमें आड़ करेंगे थोड़ से पिसे हुए मसाले तो सबसे पहले हम इसमें आड़ करेंगे आधा चोड़ा चमत जितना लाल मिच पाउडर अगर आप बहुत ज़्यदा तीखा निकाते तो आप लाल मिच को skip कर सकते हैं साथ ही हम इसमें एड़ करेंगे आदा चोड़ा चम्मत जितना धनिया पाउडर इसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे आदा चोड़ा चम्मत जितना च्राट मसाला पाउडर साथ ही हम इसमें एड़ करेंगे थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर तो जीरा पाउडर आपको 14 चम्माच जितना ही डालना है साथ ही हम इसमें add करेंगे एक बड़ा चम्माच जितना गराध मसाला पाउडर इससे हमारे नास्त में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा तो सारे मसालो को हम अच्छे से अलू में मिक्स कर लेंगे तो चलिए फटा-फट से इसे हम mix कर लेते हैं तो हलका सा mix करने के बाद हम इसमें add करेंगे स्वादनुसान नमक नमक आप अपने taste के according ही डालेगा जितना आपको नमक पसंदे उसके according तो सारी चीजों को हम अचे से mix कर लेंगे और इस stuffing को बनाने में बहुत एक काम समय हो जाता है नास्ता बनकर ते जाता है खाने में ये बहूत ही जड़ा अच्छा होता है, तो इस तरह से फठा-फठ से ये नास्ता बनकर ते या5 पांच मिनट में तो देखें यहां पर हमारी चटपटी सी स्टफिंग बनकर रैडी हो चुकी है तो अब इसे स्टफिंग को हम साइड में रखेंगे और अब अपने नास्ते के लिए हम एक चीज बनाएंगे जिससे हमारा नास्ता बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और लेरी बन सकते हैं इसके बाद अपने घी में हम आयाट करेंगे तィन चोटे जमट जितना कॉन फलार डालए से हिमारे नास्त में पहुत यह सी लेयर आती है तो देखें यहां पर तो यहां पर आपको मैदा नेक कॉन फलार यूजक्कर लिया है तो देखें यहां पर हमारा यह साटा कर लेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं आटा हमारा काफी अच्छा से सेट हो चुका यह थोड़ा से सौफ्ट भी हो चुका है तो अब फटा-फट से अपने नास्ते के लिए हम लोईयां तोड़ लेंगे तो एकदम मेडियम साइज की लोईयां तोड़नी है और अपनी स लोई को हम ले लेंगे और इसे हम बेलना स्टार्ट करेंगे तो जैसे हम नॉर्मल चपाती बनाते हैं सेम उसी तरह से आपको इसे बनाना है तो एक तम बड़ी सी चपाती आपको बनाकर तयार कर लेनी है तो यहां पर आप देख सकते हैं चपाती का जो साइज है वो इस त तो देखिए, यहाँ पर हमने चार चपाति बील कर तयार कर ली है, तो अब फटा-फट से अपने नास्ते को हम बनाना स्टार्ट करेंगे, तो सबसे पहले एक चपाति को ले लेंगे, और इसके बाद हमने जो अपना साटा तयार किया है, उसे हम इसके उपर एक चमज के जो लेयर है वो अच्छे से evenly सब जगा स्प्रेड हो जाए इसके बाद इसके उपर हम थोड़ा सा कॉन फ्लार डालेंगे और दूसरी रोटे से हम इसे कवर कर देंगी तो अब इस प्रोसेस को आपको repeat करते जाना है जब तक कि आपकी चौथी रोटी इसके उपर लेयर की तरह ना लग जाए तो यहाँ पर हमने 4 रोटियों को अच्छ से लेयर कर दिया है उपर वाली रोटी भे में हमने 1 लांटा लगाकर कॉन फ्लार डाला है और इसे इस तरह कलने के बाद आपको इसे हलक Light Corps से अच्छ से कट कर लेंगे को आपको इसी तरह से चलाना है इससे हम इसारी तियार होह चुकि यह से हम इससे हाथों से चेपटा कने की प्रेस कर दे repent और इसे अब हम बेलेंगे, बेलते समय आपको ध्यान रखना है, इसकी लेयर को आपको बहुत हलके हाथों से बेलना है, इसके बाद हमने अपनी स्टाफिंग तयार किये, उसे हम एक से डेड़ चमच के करीब इसके सेंडर में रखेंगे, और साइड में हम थोड़ा सा पानी लगा लेंगे, आप चाहें तो कुईसी तरह की सलरी भी बना कर लगा सकते हैं, यानि मैदी की सलरी बना कर आप इसे अच्छे से फिक्स कर सकते हैं, तो यहाँ पर पानी लगा कर हम इसे अच्छे से सील कर देंगे, आटे को आपको निकालना नहीं है, इसी में अच्छे से अपसी मड़े लें पर यहां पर हमारा यह पहला लास्ता बनकर राडी हो चुका है इसी तरह से अपने सारे नास्ते को अच्छे से बेलते जाएंगे और हम इस तरह से शेव देते जाएंगे तो शली फट secrets आपने असारे नास्ती पो हम इसी तरह से बना कर ready कर लेते हैं तो friend हम रहे पने सारे नास्ते को बना कर ready कर लिया और आप देख सकते हैं यह बहुत ही अच्छे से बिल कर तयार हो चुका है तो इस पर हम हलका सा oil लगाएंगे और इसे हम इस तरह से हलका सा बेल लेंगे तो अब अपनी एक एक नास्ते को हम हलका सा प्रस करते हुए बेल लेंगे और इसे हम direct तेल में डाल देंगे तो यहाँ पर एक बार में जितने नास्ते पैन में आ रहे हैं उतने ही नास्ते को आपको डालना है और डालने के बाद आपको इसे बिलकुल भी अबने आपको से अइल चूक September साइन होता कियाकई में अंदर अच्छत को याई तो थोड़ा से ही तो बस दो से तीन मियम थिले लगेंगे नास्ते को अच्छत आपको लग सबसे लोगे कि अच्छत इस गोलडन-ब्राउन होने में और क्रिस्पी हो चुका है तब आपको इसे फटा फट से तेल से बहार निकाल लेना है और इसे तरह से आपको पच्चे हुए नास्ते को भी फ्राइ करना है दूसरे नास्ते को यानि कि दूसरे बैच को फ्राइ करते समय आपको तेल को हलका सा ठंडा कर लेना है इसके बाद नास्ते को ढालना या फिर आपको नास्ते को डालने के बाद अपनी ग्यास के फ्लेम को बंद कर देना है b हमारा नास्ता बहुत ही अच्छे से कुक होता है अंदर से क्योंकि हमारा एक पैश फ्राइए होने के बाद तेल बहुत सदा गरम हो जाता है और आप गरम गरम तेल में अपनी पूड़ियों को यानि की इनका जोड़ियों को डालेंगे तो आपका नास्ता ऊपर से तो बहुत अच्छ से कलर में आ जाएगा लेकिन अंदर से कच्छी रहेगी तो आप कैस की फ्लेम को बंद करके इन्हें थोड़ा सा पका लें और जैसे हलकी सी कुक हो जाए अपनी कैस की फ्लेम को दुबारा अन करके आपको इसे अच्छ से क्रिस्पी होने तक फ्राइ कर लेना है तो च सब्सक्राइब कीजिएगा हम मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में ऐसी नहीं मसेदार एसे पीस के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल रखें बाइए टेकर और थैंक्स पूर वाचिंग